अगर फ्रेंड्स आपने अपने Aadhar Card में कोई भी सुधार किए हैं और उसको अपडेट करने के बाद आपको अगर उसका स्टेटस चेक करना है कि आपका जो Aadhar Card में सुधार किए हैं वो प्रोसेस कंप्लीट हुआ है या नहीं, अगर आपको भी चेक करना है तो किस तरह से कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताऊंगा किस तरह से चेक करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्लीज़ फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट करें कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, जैसे यहाँ पर गूगल हो या क्रोम हो, किसी भी ब्राउज़र को आप ओपन कर सकते हैं। चलिए मैं जो क्रोम ब्राउज़र है उसे मैं ओपन करके आपको मैं प्रोसेस दिखा रहा हूँ। चलिए जैसे ही मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र पर मैं ओपन करता हूँ तो आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले ऊपर तरफ जो यहाँ पर सर्च बार है, सर्च बार में आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर सर्च बार में आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है U I D A I, ये लिखकर आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही ये लिखकर आप सर्च करते हैं तो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक लिंक मिल जाएगा, देख सकते हैं ये वाला। तो ये जो लिंक है यू आई डी आई का एक ऑफिशियल वेबसाइट है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर प्रोसेसिंग होने के बाद तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको किस भी लैंग्वेज में आपको चाहिए, जो लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करना है सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सारे लैंग्वेज दिया गया है, देख सकते हैं। यहाँ पर इंग्लिश दिया गया है, हिंदी दिया गया है, आसामी दिया गया है। इसी तरह से आपको बहुत सारे लैंग्वेज दिया गया है। इन लैंग्वेज में से जो भी लैंग्वेज आपको पसंद है उससे आपको इसे ब्राउज़र कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे इंग्लिश को सिलेक्ट कर लूँगा उसके बाद आपको इस तरह से प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद एक नया इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। यहाँ पर आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक पॉपअप मैसेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं पॉपअप मैसेज जो है, यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पॉपअप मैसेज को हटाना है। इसके लिए आपको यहाँ पर क्रॉस चिन्ह जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्रॉस पर आप क्लिक करते हैं तो ये जो इस पर आपको क्लिक करना है, इसे हटा लेना है। जैसे हटा लेते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है अपडेट आधार। तो इस वाले ऑप्शन के नीचे यहाँ पर देख सकते लिखा हुआ है चेक Aadhar Update Status, इस पे आपको क्लिक करना है। कहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर जो लिखा हुआ है चेक Aadhar Update Status, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से प्रोसेसिंग होने के बाद आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका Aadhar Card बन, जो सुधार करते टाइम आपको जो नंबर दिया गया है, एनरोलमेंट नंबर आईडी वो या सीरियल नंबर जो दिया गया था वो नंबर यहाँ पर फिल करना होगा।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो कैप्चर कोड है, कैप्चर कोड को आपको यहाँ पर फिल करना होगा, जो कैप्चर कोड यहाँ पर दिख रहा है। अगर ये कैप्चर कोड आपको समझ में ना आए तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और किस कैप्चर कोड को चेंज कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इन सबको फिल करने के बाद यहाँ पर जो लिखा हुआ है सबमिट, सबमिट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ कि क्या करना है। जैसे यहाँ पर मैं कैप्चर कोड को अगर चेंज करना चाहता हूँ तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कैप्चर कोड चेंज हो चुका है। अगर दोबारा चेंज करना चाहते हैं तो दोबारा इस पर क्लिक करना है और चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से चेंज कर लेना है। चलिए मैं इन सबको मैं पहले फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ क्या करना होगा। तो फ्रेंड्स मेरे सारे डिटेल्स को मैं यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। फिल करने के बाद मैं सबमिट पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं यहाँ पर प्रोसेसिंग चालू होता है और इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो रिक्वेस्ट है क्या हुआ है या नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो रिक्वेस्ट है यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको लिखने लिखा हुआ है, देख सकते हैं जो आपका अपडेट करने के लिए दिया हुआ है वो प्रोसेसिंग में है, अंडर प्रोसेसिंग में है। अब आपको कुछ दिन लगेगा, उसके बाद ही ये जो प्रोसेस आपने चेक करने दिए हैं वो कुछ दिन के लिए टाइम लगेगा, उसके बाद आपका अपडेट हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको भी अपना जो अपडेट किए हैं उसको स्टेटस को चेक करने के लिए इस तरह से कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो देखकर हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक कर देना, साथ साथ मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू फ्रेंड वीडियो को अंत तक देखने के लिए।